हेलो फ्रेंड्स, coaching wale डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है और मैं हूं shikha gupta. और जैसा कि rajasthan geography में हम राजस्थान के भौतिक प्रदेश पढ़ रहे हैं और इसके अंदर हमने उत्तर पश्चिमी जो मरुस्थलीय प्रदेश है उसको शुरू कर दिया था पढ़ना लास्ट लेक्चर में, और उसके अंदर हमने बालुका स्तूपों के दो प्रकार पढ़ लिए थे। उसी सीरीज को आगे बढ़ाते हैं इस लेक्चर में। अब बालुका स्तूपों के जो अन्य प्रकार है उनकी चर्चा कर लेते हैं। बालुका स्तूपों का जो एक अन्य प्रकार है उसे बोलते हैं बरखान या अर्धचंद्राकार बालुका स्तूप। जो अर्धचंद्राकार बालुका स्तूप होते हैं या बरखान होते हैं, जनरली एग्जाम में यहाँ से प्रश्न आने की संभावना बहुत ज़्यादा रहती है, तो ये इंपॉर्टेंट है। ये जो होते हैं बालुका स्तूप बरखान, ये अर्धचंद्राकार आकृति के होते हैं, कुछ इस प्रकार से ये दिखाई देते हैं अर्धचंद्राकार आकृति के। ठीक है, तो ये अर्धचंद्राकार आकृति के होते हैं और इस प्रकार से दिखाई देते हैं। ये जो बालुका स्तूप होते हैं ये पवनों की दिशा में उभरे हुए होते हैं, यानी जो पवनों की दिशा होती है उसमें तो उभरे हुए और भाग से धसे हुए भाग की ओर इसमें पवनों की दिशा होती है, यानी कि यहाँ पर जो पवनों की दिशा होगी वो इधर से इधर की तरफ होगी, उभरे हुए भाग से धसे हुए भाग की ओर, या हम बोल सकते हैं कि ये है कॉनकेव साइड और ये है कॉन्वेक्स साइड, यानी कि अवतल से ये है अवतल, सॉरी ये है उत्तल और ये है अवतल। यानी कि अगर हम इसको एक फ्रेश पेज पर देखें तो हम इसको ऐसे बना सकते हैं कि ये एक बालू का स्तूप है जिसका ये उभरा हुआ भाग है और ये जो है धसा हुआ भाग है। तो धसा हुआ भाग इसे बोलते हैं कॉनकेव। कॉनकेव यानी केव से याद रख सकते हो कि गुफा जैसा ये होता है, यानी गुफा की जैसा होता है और ये उभरा हुआ भाग होता है, इसे इंग्लिश में बोलते हैं कॉन्वेक्स। इसे बोलते हैं हिंदी में अवतल और इसे बोला जाता है उत्तल। तो यानी कि यहाँ पर जो पवनों की दिशा होगी वो उत्तल से अवतल की ओर होगी, उभरे हुए भाग से धसे हुए भाग की ओर होगी। अगर इसमें हम और चर्चा करें तो सर्वाधिक मात्रा में ये जो बालुका स्तूप होते हैं बरखान, ये मिलते हैं शेखावाटी में और विशेषकर चूरू जिले में ये बालुका स्तूप पाए जाते हैं। इसके अलावा बात करें तो सिर्फ ऐसा ही नहीं कि शेखावाटी में ही मिलेंगे, इसके अलावा ये सीकर में, जैसलमेर में, बीकानेर में, बाड़मेर में, जोधपुर में लगभग सभी स्थानों पर मिलते हैं। वैसे भी जोधपुर एक ऐसा स्थान है जहाँ सभी प्रकार के बालुका स्तूप पाए जाते हैं। इसके अलावा हम बात करें, हमने मरुस्थलों के प्रकार पढ़े थे लास्ट लेक्चर में, तो ये जो बालुका स्तूप होंगे ये हमें इर्ग प्रकार के मरुस्थलों में मिलते हैं, क्योंकि जहाँ ज़्यादा रेत होगी वहीं पर ये बालुका स्तूप बन पाएंगे, क्योंकि आप देख सकते हो कि इनमें बहुत सारी रेत की आवश्यकता पड़ेगी इस प्रकार के बालुका स्तूपों को बनने में। तो हमने देखा था अनुप्रस्थ और अनुदैर्ध्य बालुका स्तूप तो रेग प्रकार के मरुस्थलों में बन रहे हैं, और ये जो बालुका स्तूप है बरखान, ये इर्ग प्रकार के मरुस्थलों में बन रहे हैं।
इसके अलावा अगला बालू का स्तूपों का प्रकार है परवलयाकार बालू का स्तूप, इन इंग्लिश में बोलते हैं parabolic बालू का स्तूप, या ये होते हैं, इन्हें हेयर पिन आकृति के बालू का स्तूप भी कहा जाता है। ये बालू का स्तूप भी बिल्कुल बरखान की जैसे ही दिखाई देते हैं, अंतर सिर्फ हवा की दिशा का है। वहां पर जो पवनें चल रही थी वो इस तरफ से चल रही थी और parabolic में परवलयाकार में पवनों की दिशा इस प्रकार से हो जाएगी, यानी अब पवनों की दिशा होगी अवतल से उत्तल की ओर, ठीक है, यानी कॉनकेव से कॉन्वेक्स की ओर हवाएं चलेंगी और मिट्टी यहाँ से उड़कर विस्थापित होगी। उस वाले जो बालू का स्तूपों स्तूप थे जिनको हमने बोला था बरखान बालू का स्तूप, उसमें मिट्टी यहाँ से उड़कर यहाँ शिफ्ट हो रही थी, यहाँ पर मिट्टी यहाँ से उड़कर इधर की तरफ शिफ्ट होगी। तो सिर्फ पवनों की दिशा का अंतर होता है। इनके बरखान बालू का स्तूपों के समान ही दिखाई देते हैं, लेकिन यहाँ पवनों की दिशा क्या होती है, बरखान के विपरीत होती है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि पवनों की दिशा क्या होती है। ये भी सर्वाधिक मात्रा में शेखावाटी में ही मिलते हैं, ये सर्वाधिक मिलते हैं झुंझुनू में। जैसा कि हमने देखा था कि बरखान मिल रहे थे चूरू में और ये झुंझुनू में सबसे ज़्यादा मिलते हैं। इसके अलावा ये संपूर्ण रेतीले मैदान में पाए जाते हैं, इर्ग प्रकार के मरुस्थलों में पाए जाते हैं, ठीक है। तो वही सारी इसकी भी व्याख्या है। अगला है तारानुमा बालू का स्तूप। तारानुमा बालू का स्तूप क्या होते हैं, ये तारे की आकृति में होते हैं, यानी जैसे अगर दो तीन तीन या तीन से अधिक बरखान या parabolic परवलयाकार बालू का स्तूपों को मिला दिया जाए तो इस प्रकार के बालू का स्तूप बन जाते हैं। इनमें बीच में एक नुकीला कटक सा होता है, तो इन्हें तारा बालू का स्तूप कहते हैं। और ये जनरली वहां बनते हैं जहां पवनों की दिशा निश्चित नहीं होती। जैसे अगर पवन एक ही निश्चित दिशा में चलेगी तब तो मिट्टी का जो ढेर है वो एक ही दिशा की तरफ शिफ्ट होता चला जाएगा, लेकिन यहाँ पर मिट्टी का ढेर कभी इधर की तरफ शिफ्ट होगा, कभी इधर, कभी इधर, इस वजह से ये तारे नुमा आकृति में बन जाते हैं। तो ये जो बालू का स्तूप होते हैं ये अर्धचंद्राकार बालू का स्तूपों का समूह होते हैं जो कि तारे की आकृति में एकत्र हो जाते हैं। जब पवनों की दिशा निश्चित नहीं होती तब इनका निर्माण होता है। सर्वाधिक मात्रा में ये हमें मिलते हैं मोहनगढ़ और पोकरण में, जैसलमेर में। इसके अलावा सूरतगढ़, श्री गंगानगर में ये सर्वाधिक मात्रा में पाए जाते हैं। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और लास्ट है network बालू का स्तूप। network बालू का स्तूप होते हैं, ये भी अर्धचंद्राकार बालू का स्तूपों के समूह होते हैं और लेकिन ये श्रेणी नुमा होते हैं, यानी कि यहाँ पर जो अर्धचंद्राकार बालू का स्तूप हैं ये एक श्रेणी यानी एक क्रम में जमे होते हैं। तो ऐसा लगता है कोई network बना हुआ है, कोई जाल बना हुआ है, तो इन्हें बोला जाता है network बालू का स्तूप। ये ये भी इर्ग प्रकार के मरुस्थलों में मिलेंगे क्योंकि है तो बेसिकली बरखान या पर, परवलयाकार बालू का स्तूप ही, और ये सर्वाधिक मात्रा में मिलते हैं पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश में, उत्तर पूर्वी भाग में। बेसिकली अगर हम बात करें तो हरियाणा से चूरू की बेल्ट में ये पाए जाते हैं, हिसार हरियाणा से चूरू के बीच में। तो जो हमारा उत्तर पश्चिमी मरुस्थलीय प्रदेश है उसके उत्तर पूर्वी भाग में ये मिलते हैं network बालू का स्तूप।